असलाम अलेकुम दोस्तों अलीकुल चांटे मदिना मुनवरा से और आज इद का दिन है और नमाज पढ़ने के लिए हैं मैं भी आया हूँ थोड़ा पहाडी के ओपर चड़ा तो बिल्कुल सास फूल गया है मेरा भी और एक घंडा में गारी घुमाता था मुझे जगा नहीं मिली गारी खड़ी करने की इतना रश्य आज अलहम्दुल्ला के हरम तक मदिना मुनौरा तक में नहीं पहुंच सका यह घजवा खंड़क का मेदान है और यहां पर मैं आया हूँ आपको यहां पर मनाज़र देखता हूँ यह तक मेरे उपर पहाड़ी पे चड़े हुए है और मैं भी वीडियो बनाने के लिए पहाड़ी के उपर चड़की आया हूँ यह देखें यह नीचे के मनाज़र है माशाला यह हुजरा रसुल्लाह सल्लाला अल्या वालियों यह जो है यहां पे लोगों ने नमाज अदा की उसके साथ में यह देखें यह सारे रोड रास्त फुल लगे पड़े हुए हैं और यह मस्जिद सल्मान फार्सी रजियाला ताला ने आ की यहां पे लोगों ने नमाज अदा की उसके साथ यह नीचे यह मेदान फत्य है घजवा खंदक मदिना मुनवरा हमने यहां पे आज एद नमाज अदा की है अलहमदुल्ला अभी अभी नमाज खत्म हुए है देखें कितनी रश लगी हुए है माशालला और हमने भी आज पहारी पे एद नमाज अदा की यह देखें कि लोग पहारी के नहीं पर भी चड़ कि आए थे नहीं यहां पे काफी उपर भी चड़े हुए है तो यह वही मेदान फार्सी रजएला ताला नहीं है और यह जनाब गजवा खंदक मेदान और यह फजरा रसूलुल्लाई बहुत रश लगा हुआ है देखें यह सारे रोड फुल लगे पड़े हुए है यह इद का समा है क्योंके इतना रश है एक घंडा में गारी घुमाता रहा मुझे पारकिंग नहीं मिल रही थी यह देखें यह वो मेदान है जहां पे खंदक खोदी गई थी गजवा खंदक इसी मकाम पे खोदी गई थी यहां से जो बाउंडरी आई हुई है बाहर से लोगों ने नमाज पढ़ी है और अंदर मस्जिद में भी पढ़ी है माशालला यह गजवा खंदक वाला मेदान है यहां पे आज एद नमाजी की है मदिना में एदुल फितुर की नमाज अदा की गई है माशालला यह साथ में हुज़ रहा है रसूल अल्ला अल्यू आल्यू आल्यू अपर से यह सेक्योर्डी भी देखें यह हलिकाप्टर घुम रहे हैं सेक्योर्डी के लिए हिफाज़त के लिए सुभानला और बहुत रश लगावाई देखें यह रोड सारे फुल हो गए हैं माशालला और हमने भी यहां पे एद की यह देखें यह मस्जिद घजवा खंदक है जिसको अर्वी में सभा मसाजिद कहते हैं यह उसके मनाज़र है अंदर तो फुल हो गई है और यह इसके ब यह घजवा खंदक का मेदान है और यह बिल्कुल रोड फुल लगे पड़े हैं यह देखें यह यहां से और यह जो है यह जो है यह हुजरा रसूल अल्हाले वालियु आसलम है यहां पर देखो लोग उपर आएंग नमाज पढ़ेंगे और यह जो मस्जिद है यह हजरत सल बेडिलिंग जो है उसके साथ में गारी खड़ी करके आया हूं क्योंकि बहुत रच लगा हुआ है माशाला गारियों का और मेरे में पहारी को पर चड़गे हूं यह पारी को पर भी लोग देखें यह यहां पर देखें ओऊ उपर भी चड़े होएं यह देखें तो मैं भी यह लेडिस का एरिया है यहां पर यह लेडिस नमाज अदा कर रही है और यहां पर मर्द और लेडिस दोनों कठे ही है देखें माशाला और बहुत रच लगा हुआ है यह देखें यह पहारी पर भी लोग बैठें और मैं भी जहां पर मैंने भी यहां पर जानमाज रखी और अभी मेरे पीछे देख रहे हैं काफी रच्छ लगी हुई है तो हम भी जाएंगे आसा आसा और अपने घर की तरफ क्योंके फिर नाशता भी नहीं किया है सुभा से नाशता भी करेंगे और फिर दोस्तों से यारों दोस्तों से मिलेंगे गश्प्षब करेंगे तब तक अलिकुल चांडियों को इजाज़त दीजिये, अल्हाफिस